पॉडर्मा चार सालों में आपने अपने संस्थी छेत्र में क्या चैने दिए राजनितिक जीवन का और राजनितिक कारियों की के प्रति लोगों के नजरी अलग-अलग है राजनितिक को देखने की दृष्टी पर निर्वर करता है कि क्या किया और नहीं किया इसका आकलन करना सबसे बड़ी बात जो मैं समझता हूँ कि जहार लोक तंतर में होना चैए वो ये कि जन प्रतिनिधी और जनता दोनों के जो संबंध है वो जीवनत रहने चाहिए मैं इसको बहुत प्रारंबिक और बहुत बुनियादी बात मानता हूँ क्योंकि लोक तंतर की सफलता का आधार यही बनता है और उस मामले में मेरी कोशिस यह रही चार साल में कि जनता से सीधा जोड़ा रहूं उनके सामाजिक जीवन उनकी राजनितिक जीवन उनकी बैक्तिगत जीवन में हम जहां सहवागी बन सकते हैं वहां बने हैं तो यह एक नजरिया है सामाजिय रूप से लोग क्या किये क्या कर पाए इसमें कुछ construction को लेते हैं कि क्या क्या construction कराए लेकिन मैं आपको इतना बनाओं कि लोक तंत्र के प्रति जो कुछ पढ़े लिखो लोगों में अनास्था पैदा हो रही थी वो अनास्था को दूर करने का प्रयास मैंने किया कि नहीं जनप प्रतिनिधी समाजिक जीवन और रा प्रतिनिधी से मेरा सिधा सरोकार्व है कहीं मैं खुद कहीं अपने प्रतिनिधियों के द्वारा पूरे छेत्र में अपने संपर्क को बनाई रखने का प्रयास करता हूं दूसरा स्टेज है कि छेत्र में जो कुछ जन सुविधा के लिए विकास का कार्य है कुछ उनकी ज़रुरत के अनुसार कुछ छेत्र में गुनियादी सवाल सिख्षा का है रूड का है तो मेरी उस ममन में मैं यह कहूँ कि कुछ मामले में हमारे यहां बहुत संजोग सफलता मिली अभी जब भारत सरकार ने इस बार के बज़ट में 24 मेडिकल कॉलेज हिंदुस्तान में खोलने का निरने लिया उसमें से एक मेरे पारलेमेंट कौडर्मा में आया राज सरकार के अस्तर से दो इंजरिडिंग कॉलेज भी हमारे यहां एक गिरिडी के लिए शुक्रित हुआ है कौडर्मा में उसका काम चालू है सेंट्रल विद्याले हमारे हां केंदरिय विद्याले एक भी नहीं था पूरे पारलेमेंट में आज तक आजादी के बाद गिरिडी में वो गिरिडी जीले केंदर्मा मेरे लोकसभा चेतर में केंदरिय विद्याले का सुकृती हुई वो सुभारंब हो गया है कोडर्वा में शुक्रित हो चुका है बिल्डिंग में थोड़ी कमी रहने के कारण वो सुरू नहीं हुआ लेकिन अभी हमको लगता है वो भी प्रारंब होगा तो दो केंदरिये विद्याले लोगसभा छेत्र में मेरे आए इसके अतरिक्त कई जो हाई स्कूल है क्योंकि आज कल गरामिन शेत्रों में एक बड़ी परिवर्दन आया है लोग लड़कों को पढ़ने के लिए बाहर भेज देते हैं लड़कियां सावान रुप से काव में ही पढ़ती है और जो कर्मित उची विद्याले में उसमें स्यानी स्यानी लड़कियां पढ़ने जाती है तो इस हाई स्कूल की ब्यवस्ता सुरक्षा की दरिष्टी से बहतर हो इस दरिष्टी से हमने कोसिस किया हाई स्कूल का जो उन्यन हुआ है उसको एक अस्तर दिया जाए और उसमें जगा जगा जहां हाई स्कूल को खास करके जहां लड़कियां पढ़ती हैं उसका बॉंडरी वाल बनाना वो मेरी प्रार्थिमिक्ता में रहता है स्कूलों का उन्यन कैसे हो सके इसके लिए ज़रूत पढ़ाए स्मार्ट कलास वगर बनाना तो यह चीजें हम वहाँ बिशेश रूप से लेते हैं और मैं कोडर्मा के बारे में बताओं तो मैं अभी तक लगबग चित्री प्रमुक सडके थी हमारी जो पिछले पिछ तीस-चालिस वर्सों से बहुत दुरुदसा में थी टूटी हुई थी बनी नी रह थी तो इस बार राज सरकार का जो राज उच्पत जो इभाग है उसके द्वारा तमाम सडकों का पी डवलोडी डिपार्टमेंट ने टेक अप किया और लगबग जितनी भी लंबे दूर की सडके हैं वो दुरुस्त हुई अब उसका नाम भी बताया सकता है कोडरमा से एक इरेडी को जोडने वाली जितनी भी सडके हैं उसको बहतर करवाना और हर एक प्रखंड मुख्याले को बी डवलोडी से जोडना ये काम मैंने वहाँ पर विशे सुरूप से किया कुछ छेत्र उग्रबाद प्रभावित छेत्र थे वहाँ भी राजनितिक गत्विधियां चालू रहे और उन छेत्रों में संपर्क के लिए सडकों का बहतर विकास हो जाए तो ये कुछ बुनियादी चीजे हमने वहाँ पर खड़ी की है समाने रूप से हर एक मंगलवार को सरकार के ओसे ब्लॉक डे होता है मैंने कोशिज की है और सुरुवाद की है कि जो हर एक प्रखंड में हमारे प्रतिनिदी होते हैं मेरे विशुत्री के अध्यक्ष होते हैं और हमारे जो कुछ प्रमुख लोग होते हैं वरकर तो ऐसे प्रतिनिदी हर एक मंगलवार को प्रखंड मुख्यालों में बैठते हैं और पूरे प्रखंड की जनता जो अपनी समस्याओं को लेके आती है चाहे वो रासन से संबंदित मामला हो चाहे वो बिधावस्था पेंसन से लेना वाला मामला हो चाहे वो जनवितरण प्रणाली के समस्या हो तो या रसीद जमीन की रसीद समस्याओं जो बहुत मुनियादी है गाउजीवन का तो उनको समाधान भी हमारे कारे करता उनके साथ मिल करके अधिकारियों से कराना ताकि राजनितिक रूप से वो अपने आपको कहीं सुन्यता में नहीं मैसूस करें ये मेरी कोसिस वहां रही है हमारा छेतर बिहार के बॉर्डर से बहुत लंबे दुरी तक जूड़ता है और हमारी एक समस्या रही है कि बिहार का जो सीमा छेतर है तो अभी कुछ अपराधिक जो अपने को उगरवादी कहते हैं वो बिहार में छिपते हैं जारखन में कभी-कभी आके दुरगटना एक करते हैं और फिर बिहार खुश जाते है तो इसकी एक समस्या है लेकिन उसको कंट्रूर करने के लिए बिहार से अधिकारियों से प्रसासन से जूड़ करके और वो नियंतरन करने का मेरा प्रयास रहता है कुल मिला करके मैं ये कहूं कि कोडरमा लोकसभाचेतर जारखन के जागरुक लोकसभाचेतरों में